आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 5th semester यानी कि बीए पंचम सेमेस्टर के हिंदी के most important question and answer के बारे में। आप ये कह सकते हैं आज की ये जो वीडियो होने वाली है एक तरीके से महासंग्राम होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप सभी को करीब करीब ठीक है, बहुत ही लिखित परीक्षा वाले जो क्वेश्चन जिन भी यूनिवर्सिटियों में होने वाले हैं, ठीक है, करीब करीब 50 से भी ज़्यादा क्वेश्चन और उसके उत्तर मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और ध्यान से सुन लीजिए फिर से। ये बीए तृतीय वर्ष का बीए पंचम सेमेस्टर का आ, पेपर जिन छात्रों का है उनके लिए है और सब्जेक्ट हिंदी होना चाहिए। प्रश्न पत्र प्रथम प्रश्न पत्र है फर्स्ट पेपर जिसका नाम है साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना। इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि जो छात्र परीक्षा में वाकई में पास होना चाह रहे हैं और जानना चाह रहे हैं कि परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न आने की उम्मीद है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। मैं आपसे कुछ भी नहीं चाह रहा हूं, सिर्फ यही चाह रहा हूं कि जो जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा और उत्तर बताऊंगा उसको आप जरूर तैयार करके जाएं बस, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आज के इस वीडियो का भैया कि रस के भेद, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए इसके बारे में थोड़ी जानकारी आपको हम बताते हैं। ध्यान से सुनेंगे। रस के नौ प्रकार हैं। आपने जो रस छंद ये पढ़े हैं, ठीक है, तो रस के नौ प्रकार हैं और आचार्य अभिनव गुप्त और सम्राट ने नौ ही रस माने हैं। यानी कि कुछ आचार्य लोग हैं जिनका नाम है अभिनव गुप्त और मम्मट। इन्होंने भी कहा कि भैया जो रस के प्रकार है वो नौ हैं और वो कौन-कौन से प्रकार के हैं, मतलब कि कौन-कौन से हैं उनके बारे में बताइए, ठीक है। तो नौ प्रकार के जो रस हैं, पहला है श्रृंगार रस, ठीक है, दूसरा है हास्य रस, तीसरा है करुण रस, चौथा है रौद्र रस और पांचवा है वीर रस, छठवां है भयानक रस और तीसरा है बीभत्स रस और छठ, ठीक है, आठवां है आपका अद्भुत रस और नाइन नंबर का यानी कि नौवां है आपका शांत रस। तो ये नौ प्रकार के रस हैं जिनको आपको तैयार कर लेना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हो सकता है ये प्रश्न आपकी परीक्षा में कई बार पूछा गया है एग्जाम में, क्योंकि पिछली बार तो भाई फिफ्थ सेमेस्टर नहीं था लेकिन थर्ड ईयर तो था, ठीक है, उसमें क्वेश्चन कई बार रिपीटेड है, तो ये तैयार कर से आप कर सकते हैं आप लोग, ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम की नज़र से। अगला प्रश्न कह रहा है कि शब्द शक्ति कितने प्रकार की होती है। जो शब्द होती है उसकी जो पावर होती है वो कितने प्रकार की होती है। हालांकि इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन कभी कदार प्रश्न आने वाला है तो इसके बारे में थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। काव्य में यानी कि जो कविताएं होती है उसमें रस का जो संचार है शब्द शक्तियों से होता है, यानी कि जो शब्द का पावर होता है, जैसे कि मान लीजिए कि आप लोग बोलते नहीं कि एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं कोई शब्द, जैसे यहाँ आओ, आपको मैं बुला रहा हूँ, आप यहाँ आओ, तो इस शब्द की पावर ये है, शक्ति ये है कि भाई किसी भी इंसान को ये कहकर कि यहाँ आओ, ठीक है, तो ये इसकी पावर है, वो इंसान यहाँ आ जाएगा। मान लीजिए कि आपके छोटा भाई है, आपका बहन है, किसी को आपने बुलाया कि यहाँ आए, मेरे पास आओ, ठीक है, तो क्या होगा, वो आपके पास आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या उत्पन्न होता है, एक तरीके से शब्द का पावर उत्पन्न हो रहा है ना कि हाँ भाई इस शब्द में ये पावर थी, यहाँ आओ, फिर वो इंसान यहाँ पर आ गया, ठीक है। एग्जाम्पल के रूप में हम हमने आपको बताया। अगला पॉइंट है कि यहाँ शब्दों का विशेष महत्व है। काव्य भाषा में वाक्यों की रचना इस बात का सूचक है कि उसमें अनेक प्रकार के शब्दों का प्रयोग और प्रकरण, प्रसंग और कवि आशय के अनुसार हुआ है, ठीक है। यानी कि जो प्रसंग है, जो प्रयोग है और जो अनेक प्रकार के शब्द का प्रयोग किया गया है वो किसके माध्यम से किया गया है, जो कवि हैं, ठीक है, उनके अनुसार किया गया है, ठीक है। जो रचनाएं होती हैं उसमें भाई क्या होता है कि कोई शब्द होता है, उसके प्रकार होता है, उसका प्रयोग होता है, तो कौन डिसाइड करता है, वो जो है भाई जो रचना करता है, जो कवि होता है, जो लेखक होता है, वही डिसाइड करता है ना कि भाई उसने अपनी रचना में, अपनी निबंध में, अपनी कविता में या फिर अपने, ठीक है, उपन्यास में क्या बताया है और किस चीज़ को किस से संबंधित समझा है, ठीक है। तो वो कवि के अनुसार ये सब होता है। और कवि की कृतियाँ या फिर जो कवि होता है, कवियों की कृतियाँ जो रचनाएं होती है उसमें शब्दों के अनेक अर्थ ढूंढने की प्रथा उचित नहीं है। मतलब कि जो लेखक लोग होते हैं उनकी जो रचनाएं होती हैं, ठीक है, उसमें शब्दों में अनेक अर्थ ढूंढने की जो प्रथा है वो अच्छी नहीं, उचित नहीं है। मतलब जो उन्होंने अर्थ घोषित कर दिया वही मान्य रहे, ठीक है। देखना यह चाहिए कि कवि ने शब्दों का प्रयोग कर जिन अभिष्ट अर्थों को रखना चाहा है उनमें वह कहाँ तक सफल हुआ है। मतलब कि मान लीजिए कि एग्जाम्पल के रूप में सूरदास जी कवि हैं, इन्होंने सूरसागर रचना लिखी है, ठीक है। तो सूरसागर जो रचना इनकी है सूरदास जी की, वो कहाँ तक सफल रही, कहाँ तक उन्होंने अच्छे से उसमें एक्सप्लेन मतलब कि अच्छे से बताया है, कहाँ तक वो लोगों तक अच्छे तरीके से पहुंची है, कहाँ तक वो सफल रही। मतलब कि ये नहीं कि आधी अधूरी रही। मान लीजिए कोई कहानी होती तो कोई कहानी होती ना, उसका शुरुआत होता और लास्ट भी होता है, ठीक है, ये नहीं कि बीच में छोड़ दी जाए। उसी तरह उस रचना को कहाँ तक सफल किया गया है, ठीक है, ये उसमें बताया जाता है। ओके, चलिए अगला पॉइंट है कि तात्पर्य यह है कि शब्द की शक्ति उसके अंतर्निहित अर्थों को व्यक्त करने का, ठीक है, व्यापार है। अर्थ का बोध कराने में शब्द कारण है और अर्थ का बोध कराने में व्यापार को शब्द शक्ति कहते हैं, ठीक है। अलग-अलग परिभाषा है, फिलहाल मैंने जो मेरे अकॉर्डिंग परिभाषा हो रही थी मैंने आपको बता दिया। और इस बात को ध्यान रखेंगे जो शब्द, ठीक है, शक्ति शब्द होता है इसका प्रयोग, ठीक है, ए, बहुत मतलब कि जो आचार्य हैं, बहुत सारे कवि हैं, उन्होंने अलग-अलग तरीके से किया है। और यहाँ पर क्वेश्चन, यहाँ पर एक और क्वेश्चन बन रहा है कि भैया शब्द शक्ति के प्रकार बताइए, तो वहाँ पर आप लिख देंगे, नंबर एक पे आ जाएगा, ठीक है, अभिधा, दूसरा है लक्षणा, तीसरा है व्यंजना। ये तीन प्रकार की शक्तियाँ हैं शब्द शक्ति की, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। अगला प्रश्न है भैया कि जो मार्क्सवादी आलोचना की समीक्षा संबंधी सिद्धांत बताइए, या फिर मार्क्स आलोचना यानी कि जो मार्क्सवादी आलोचनाएं हैं उनके बारे में बताइए। कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। वर्तमान समय में जिसे प्रगतिवादी समीक्षा कहा जाता है वह कार्ल मार्क्स से पूर्व भी थी, परंतु उन विद्वानों के विचार व्यवस्थित एवं सुनियोजित नहीं थे। तो कार्ल मार्क्स एक प्रमुख विद्वान और समाजशास्त्री हैं, ठीक है। वही कहा जा रहा है कि जो कार्ल मार्क्स वैज्ञानिक हैं या फिर विद्वान हैं, इनसे पूर्व भी थी किस चीज़ की आलोचना, ठीक है, समीक्षा, प्रगतिवादी जो समीक्षा है या फिर आलोचना है ये पहले भी थी, ठीक है। और बताया जा रहा है यहाँ पर कि परंतु उन विद्वानों के विचार व्यवस्थित एवं अनुयोजित नहीं थे, ठीक है, कार्ल मार्क्स की अपेक्षा, जैसे कि बेलेस्की, हर्जन, ठीक है, चर्नी, सेब्स्की, ब्लूब्यू आदि जो चिंतक चिंतकों ने इस दशा में कुछ कार्य किया है, ये सब एक तरीके से विद्वान है, ठीक है। मार्क्सवाद के जनक कार्ल मार्क्स ने इस विचारधारा को पल्लवित किया है कि इंजल्फ ने, ठीक है, इंजल्फ ने मार्क्सवाद के सिद्धांतों के विस्तार पूर्वक विवेचना की है। कार्ल मार्क्स का साहित्य मूलतः आर्थिक ठीक है, विषमताओं से परिपूर्ण है, फिर भी उन्होंने अपनी रचनाओं में कुछ स्थलों पर साहित्य के बारे में भी विचार व्यक्त किया है। तो इस प्रकार लिखेंगे जो मार्क्सवादी यानी कि जो कार्ल मार्क्स है, इनकी आलोचना, समीक्षा या आलोचना बोले समीक्षा बोले, उसके सिद्धांत बेसिक है। और कुछ यहाँ पर जो इनके मार्क्सवादी आलोचना उनके कुछ भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, दूसरा है भैया इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या, और तीसरी है अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, चौथा है वर्ग संघर्ष का सिद्धांत, ठीक है। तो ये हैं मार्क्सवादी आलोचना के चार भाग, महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। अगला है कि नई समीक्षा का नामकरण टिप्पणी कीजिए, यानी कि जो नई समीक्षा है इसका नामकरण करना है। ये कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और इसका उत्तर लिखेंगे कि हिंदी आलोचना में छायावादी तथा प्रगतिवादी मार्क्सवादी आलोचना के पश्चात नई समीक्षा का उदय हुआ। किस चीज़ का हुआ? नई समीक्षा का उदय हुआ, ठीक है। छायावादी आलोचना के तहत स्वच्छ, ठीक है, वाफित भाव अभिव्यक्ति, इंद्रधनुषों कल, ठीक है, इंद्रधनुषी कल्पना तथा मार्क्सवादी आलोचना में यथार्थवाद को महत्व दिया गया है। एक ही एक ही तरह के काव्य से कवि तथा आलोचकों में नीरसता से काव्य लेखन में एक नई, ठीक है, परिपाटी का जन्म हुआ है। नई समीक्षा प्रत्यक्ष रूप से पाश्चात्य नई समीक्षा से प्रभावित थी, ठीक है। और पश्चिमी नई समीक्षा को जो कवि हैं जिनका नाम है न्यू क्रिटिसिज्म, इन्होंने कहकर संबोधित किया है या फिर किया जाता है, जिसमें I A Richards, Eliot, T A Hulme जैसे अंग्रेजी जो आलोचक हैं, अंग्रेजी जो कवि हैं, इनका योगदान दिया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे नई समीक्षा के बारे में, जो कि एक प्रकार से आप लोग कह सकते हैं, ठीक है।
ठीक है, इसका जो नामकरण है वो कैसे हुआ उसके बारे में परिचय, ठीक है। थोड़ी सी परिभाषा लिख देंगे तो काफ़ी बेटर रहेगा, और कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता, ये भी मैं आपको बता दूँ। यथार्थवादी साहित्य की प्रवृत्तियाँ ये भी पढ़ सकते हैं आप लोग, कई सारी प्रवृत्तियाँ, एक दो तीन चार पाँच चार याद कर लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन साबित हो सकता है। हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता है। ये क्वेश्चन बहुत ही हाई लेवल का, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है आने की, तो इसके बारे में जरूर हम आपको बताएंगे। नई कहानी की विकास यात्रा कब से शुरू हुई? तो नई कहानी की विकास यात्रा जो है वो बीसवीं शताब्दी के छठे दशक से प्रारंभ हुई, ठीक है। सन 1955 में कहानी पत्रिका का प्रकाशन प्रारंभ हुआ, ठीक है, जिसमें प्रकाशित होने वाली कहानियाँ परंपरागत कहानियों से कुछ अलग दिखाई पड़ रही थी। यानी कि जो नई कहानी है इसकी जो विकास यात्रा है वो बीसवीं ठीक शताब्दी के छठे दशक से प्रारंभ हुई, करीब करीब, ठीक है, 1955 में कहानी पत्रिका का जो प्रकाशन है वो आरंभ हो गया था। तो इस तरह लिखेंगे कहानी, नई कहानी की विकास यात्रा का छोटा सा परिचय। अगला भी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण नाटक से जुड़ा भी क्वेश्चन आएगा कि नाटक के प्रमुख विशेषताएं क्या-क्या होनी चाहिए, क्या होना चाहिए नाटक में, ठीक है। तो नंबर एक पे लिखेंगे नाटक का कथानक या विषय वस्तु एक प्रसिद्ध कथा या सत्य घटना पर आधारित होता है। मतलब कि एक तरीके से जो नाटक होता है वो कहीं कहीं ना सत्य होता है, तभी उसको नाटक करके लोगों के समस्त प्रस्तुत किया जाता है अलग-अलग पात्रों के माध्यम से, ठीक है। तो नाटक कोई ना कोई उसकी सही घटना रही होगी तभी उसका नाटक किया जाता है, ठीक है। दूसरा है कि इसका नायक रमणीय गुणों से युक्त एवं प्रसिद्ध वंश में जन्मा कोई राजा या दिव्य पुरुष होता है, ठीक है। और इसका अगला मतलब विशेषता है कि इसका नायक एक भद्र प्रकृति का होता है, अर्थात नायक दान देने वाला, कृतज्ञ, विद्वान, कुलीन, लक्ष्मीवान, लोगों के अनुराग का पात्र, रूप, यौन एवं उत्साह से युक्त, तेजस्वी, चतुर एवं सुशील होता है। ये विशेषता होती है नाटक की, ठीक है। और अगली विशेषता है कि भैया नाटक का विभाजन अंकों में होना चाहिए। इसमें अंकों की संख्या कम से कम पाँच या अधिक से अधिक दस तक हो सकती है, ठीक है, नाटक के डिवाइड करने पर, ठीक है, नाटक का विभाजन करने में, ठीक है। और नाटक का विभाजन अंकों में होना चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखेंगे। तो इस तरह चार विशेषताएं आप तैयार कर लेंगे, बस चार ही आएगा, ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है कि रिचर्ड्स ने अर्थ व भाव के संबंध को किन रूपों में स्वीकार किया है? भाई किसी चीज़ का अर्थ होता है, ठीक है, मान लीजिए कि सूर्योदय ले लीजिए, चाहे फिर राम ले लीजिए, ठीक है। सूर्योदय का मतलब हो गया कि सुबह सुबह जो सूरज उगता है, ठीक है, उस, ठीक है, सूर्य उदय, ठीक है, सूर्योदय का मतलब हुआ कि सुबह सुबह सूरज, सूरज का उदय होना, आगमन होना, ठीक है। या फिर आप लोग कह सकते हैं राम, तो राम की जो अर्थ निकलेगा वो निकलेगा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र भगवान जी, ठीक है। तो इस तरह हर शब्द का अलग-अलग अर्थ होता है और हर चीज़ का हर मतलब शब्द होता है उसका अलग अलग भाव भी होता है, ठीक है। कोई भाव कड़वा हो सकता है, कोई मीठा हो सकता है, ठीक है। कड़वा का मतलब हो गया कि किसी चीज़ को मान लीजिए आप तेज़ बोल के करें या फिर गाली दें, वही मीठा भाव का मतलब प्रेम से बोले, अच्छे से बोले। तो सभी सेंटेंस का, सभी पैराग्राफ का अलग अलग भाव और अर्थ होता है और उनको किन रूपों में स्वीकार किया गया है वो यहाँ पर बताया गया। तो तीन रूपों में स्वीकार किया गया है। पहला है कि जहाँ अर्थ, जहाँ अर्थ ही भाव का बोधक हो, ठीक है, ये पहला रूप है। और दूसरा है जहाँ अर्थ भाव की अनुभूति का सूचक हो, और तीसरा है जहाँ प्रसंग विशेष के कारण अर्थ विभिन्न भागों का सूचक हो, ठीक है। तो ये हैं प्रमुख तीन रूप किसके, अर्थ और भाव के, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है भैया कि रंगमंच पर किसी भी पात्र की सर्वप्रथम पहचान उसकी रूप सज्जा से होती है, स्पष्ट कीजिए। तो भाई जी कहाँ पर प्रोग्राम है, रंगमंच है, नाटक है या फिर कहीं रामलीला है या फिर नौटंकी कुछ भी है, तो वहाँ पर भाई जो पात्र होगा, जो राज, ठीक है, राजा होगा, रानी होगी, रंक होगा, प्रजा होगी, तो उससे भाई पहचाना जाएगा कि भैया ये राजा है, ये पोशाक में है, और इस पोशाक में है तो यह रानी है, और इस पोशाक में है तो वहाँ का नौकर है। तो इस तरह उनकी जो पहचान है वो सर्वप्रथम उनके पात्र से की जाती है, उनके बनावट से की जाती है, रूप जो होता है वो जिस प्रकार से सजे होते हैं रूप से की जाती है, उसी के बारे में यहाँ पर स्पष्ट करने के लिए बोल रहा। तो पूरा का पूरा स्पष्ट कर सकते हैं आप लोग, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, समय ना होने के कारण ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं करेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है कुल मिला के। अगला बहुत ही कॉमन प्रश्न है जो कि हमेशा आता ही आता है कि नाटक शब्द की उत्पत्ति किस प्रकार हुई, ये बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। तो भारतीय आचार्यों ने रूपक के भेदों में नाटक को सर्वप्रथम एवं सर्वोच्च स्थान दिया है। किस चीज़ को? भारतीय जो आचार्य हैं, भारत के जो प्रमुख, ठीक है, इन्होंने रूपक के भेदों में नाटक को सर्वप्रथम एवं सर्वोच्च स्थान दिया, इसलिए इसे सभी रूपकों की प्रकृति कहा जाता है। नाटक की उत्पत्ति जो है वो नट धातु से हुई है या फिर नट धातु से मानी जाती है, जिसका अर्थ है अवस्था विशेष का अनुकरण। आंशिक, ठीक है, आंशिक, वाचिक, सात्विक एवं आहार्य अभिनय के द्वारा दुष्यंत, राम आदि पात्रों के साथ, ठीक है, तदापतय स्थापित कर लेना ही, ठीक है, कर लेना ही अनुकरण है। अर्थात अनुकरणीय पात्रों के भावों को वहन कर तदनुकूल अंक संचालन की प्रक्रिया को नाट्य या फिर नाटक कहा जाता है। नाटक दृश्य काव्य है जिसका प्रदर्शन अभिनय द्वारा होता है। नाटक जो है एक तरीके से दृश्य काव्य है। दृश्य का मतलब कोई चीज़ आपको दिख रही है, ठीक है, आंखों से, उस तरीके की कविता, उस तरीके की रचना है जिसका प्रदर्शन है, जिस जो शो किया जाता है वो किसके माध्यम से, अभिनय के माध्यम से, ठीक है। अभिनय का मतलब हुआ कि ठीक है, एक तरीके से मेकअप करके, ठीक है, और तैयार होके कपड़े पहनकर, मतलब एक तरीके से बोल, बोल सकते हैं आप लोग, ठीक है, ठीक है, पूरा मान के चलिए को बोलते हैं मेकअप, ठीक है, मेकअप, ठीक है, वही अभिनय हो गया, ठीक है, तो इसके द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार लिखेंगे नाटक की उत्पत्ति के बारे में। महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम में आने की पूरी उम्मीद है, जरूर तैयार कर लीजिएगा। गीत नाट्य ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी आप तो तैयार कर लीजिएगा, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है। नाट्यशास्त्र का रचनाकाल वर्ष बताइए, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। नाट्यशास्त्र के अनुसार रचनाकार, नाट्यशास्त्र के रचनाकार जो है वो भरत मुनि है, ठीक है। भरत मुनि के व्यक्तित्व के समान ही नाट्यशास्त्र रचना काल के विषय में भी विद्वानों ने गहन अन्वेषण किया, लेकिन इतने गहन अन्वेषण व खोज के पश्चात भी नाट्यशास्त्र की रचना काल के संबंध में कोई निश्चित ठीक है, निश्चित निष्कर्ष प्राप्त नहीं हो पाया और विभिन्न विद्वानों द्वारा नाट्यशास्त्र का रचनाकाल ईसा पूर्व से लेकर चौथी शताब्दी, ठीक है, तक स्वीकार किया गया है, ठीक है। लेकिन यह भी पूर्णतः भ्रमित करने वाला एक असंतोषजनक रहा है, मतलब कि कोई कंफर्म नहीं हो पाया कि कब हुआ है, ठीक है, लेकिन उम्मीदें और जो आंकड़े हैं वो लगाए गए हैं बस। तो ये पूरा का पूरा उत्तर पढ़ लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में आने की उम्मीद है। नाट्यशास्त्र पर प्रकार भी पढ़ लीजिएगा। प्रतीकवाद मूल्यांकन कभी कदार आने वाला क्वेश्चन इग्नोर कर सकते हैं। यथार्थवाद से जुड़ा एक आध क्वेश्चन जरूर आएगा, आप लोग ध्यान दे लीजिएगा, ठीक है। और काव्य भाषा सिद्धांत का मूल्यांकन ये महत्वपूर्ण, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, ओके, ठीक है। मैं आपको सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करा दे रहा हूँ, बाकी आप तैयार कर लीजिएगा क्योंकि समय ज़्यादा है नहीं और आप सभी की परीक्षा लगी है, ताकि हम आपको यही बता पा रहे हैं कि कौन-कौन से प्रश्न हैं और उत्तर हैं जो कि आपको तैयार कर लेना है। ये प्रश्न अभिनय का अर्थ व परिभाषा तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। किन्हीं दो प्रमुख प्रसिद्ध मार्क्सवादी के नाम, ठीक है, मार्क्सवादी आलोचक उनके नाम, तो पहले हैं डॉक्टर राम, ठीक है, डॉक्टर नामवर सिंह, दूसरे हैं डॉक्टर परमानंद श्रीवास्तव जी, ये दो प्रमुख मार्क्सवादी हैं। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर संरचनावाद का जन्म कब हुआ? फ्रांस में हुआ, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर और भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, आगे जितने भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे सारे के सारे महत्वपूर्ण हैं, जैसे कि ध्वनि में के कितने प्रकार होते हैं ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। तो दो होते हैं, अभिधा मूला ध्वनि, दूसरी है लक्षणा, ठीक है, लक्षणा मूल ध्वनि। और अगला प्रश्न कह रहा अरस्तु के काव्य संबंधी दो सिद्धांत, तो पहला है अनुकरण सिद्धांत, दूसरा है विरेचन सिद्धांत, ठीक है। और आई ए रिचर्डसन के तीन ग्रंथ के नाम लिखिए, तो तीन ग्रंथ के नाम लिखिए और कब उनका प्रकाशन हुआ उसके बारे में भी लिखा, ये भी पढ़ लीजिएगा। तो रिचर्डसन से जुड़ा करीब करीब आपके परीक्षा में 10 से 15 नंबर के प्रश्न आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। बेसिक क्वेश्चन है, टी एफ इलियट से भी जुड़े क्वेश्चन आएंगे, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। अलंकार के प्रकार याद कर लीजिएगा, सिंपल से क्वेश्चन, कोई हार्ड लेवल का नहीं। अलंकार के भेद हैं तीन, शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार। किन्हीं दो शब्दालंकारों के नाम लिखेंगे तो अनुप्रास आ जाएगा, यमक आ जाएगा, ठीक है। अलंकार संप्रदाय के समर्थक कौन है? बहुत सारे कवि और लेखक हैं, आचार्य केशवदास जी, जय देव जी हैं, आचार्य भामा जी हैं, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है। और यमक अलंकार का कोई उदाहरण लिख लीजिए आप, कई कई उदाहरण हैं यहाँ पर, एक उदाहरण ये प्रस्तुत है लेकिन मैं आपको सिंपल सा बता दे रहा हूँ, याद रखेंगे। कनक कनक ते सो गुनी, ठीक है, ये वाला आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है।
यहाँ पर कनक के दो अर्थ लगाए गए भी महत्वपूर्ण है। अलंकार संप्रदाय के समर्थक कौन है, ये देखिए कवि के नाम यहाँ पर लिखे। तो करीब करीब जो जो मैंने क्वेश्चन बताए इन सभी का उत्तर तैयार कर लेंगे तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। बाकी अगर आपके पास समय है तो सारे के सारे क्वेश्चनों को उत्तर आप रेडी करेंगे, काफ़ी हेल्प मिलेगी। और जो जो मैंने बताए खास करके वो आप ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। एक नज़र ज़रूर डाल लीजिएगा ताकि कुछ ना कुछ आपके मन में आ जाए, ताकि वहाँ पर आप थोड़ा बहुत बना के भी लिख सकें। और मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो को प्राप्त करना है तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जय हिंद।